हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और मैं विरद selection mentor के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि इसका एक भाग जो है हम लोग पहले सॉल्व कर चुके हैं और वो जो एक भाग था Fundamental Rights का, मौलिक अधिकार का, तो चैप्टर मौलिक अधिकार का ही है, आपको मालूम है मौलिक अधिकार। और इस मौलिक अधिकार के इस टॉपिक पर हम लोगों ने पार्ट फर्स्ट जो है वो पढ़ा हुआ है। पार्ट फर्स्ट में क्या क्या चीज़ें कवर करी थी, पहला तो हम लोगों ने डिस्कशन किया था कि मौलिक अधिकार क्या है, ठीक है। सबसे पहला डिस्कशन जो हुआ था वो इस बात को हुआ था, मौलिक अधिकार, मौलिक अधिकार क्या है, पहला डिस्कशन इस चीज़ को लेकर के हुआ था। दूसरा हमने आप लोगों को डिफरेंसेस बताए थे बिटवीन मौलिक अधिकार, मौलिक अधिकार और कानूनी अधिकार जो थे, जो विधि अधिकार थे, कानूनी अधिकार, इनमें मैंने आप लोगों को डिफरेंस बताया था। इसके अलावा मौलिक अधिकारों का वर्गीकरण आपको बताया गया था, मौलिक अधिकारों का वर्गीकरण, मौलिक अधिकारों के वर्गीकरण के अंदर का अंतर्गत ये बताया था कि प्रारंभ में हमारे पास में सात मौलिक अधिकार थे, सात मौलिक अधिकार प्रारंभ में थे, और वर्तमान में अगर देखा जाए तो वर्तमान में हमारे पास में छह मौलिक अधिकार हैं। कितने मौलिक अधिकार हैं? छह मौलिक अधिकार रह गए। तो एक मौलिक अधिकार जो है वो आपका संपत्ति का अधिकार था, जिसको कि अब कानूनी अधिकार, विधिक अधिकार बना दिया गया। इस पर हम लोगों ने डिस्कशन किया था। इसके अलावा इस वर्गीकरण में मैंने आपको बताया था कि छह प्रकार के मौलिक अधिकार कौन कौन से हैं और वो किन किन अनुच्छेदों के अंतर्गत रखे गए हैं। साथ ही साथ पहले प्रकार का जो मौलिक अधिकार था, जिसको हम लोग समानता का अधिकार कहते हैं, समानता का अधिकार, समानता के अधिकार जो है वो आर्टिकल नंबर 14 से लेकर के 18 तक आते हैं और अनुच्छेद 14 से लेकर के 18 तक के इन सभी प्रकार के मौलिक अधिकारों पर वन बाय वन सारा डिस्कशन हम लोगों ने किया हुआ था। तो ये हमारा पहला लेक्चर था, ये प्रीवियस लेक्चर था इस फंडामेंटल राइट को लेकर के, पार्ट फर्स्ट था ये। और आज हम लोग पार्ट फर्स्ट, ये पार्ट फर्स्ट था, और आज हम लोग पार्ट सेकंड पर डिस्कशन करेंगे। और इसमें हम लोग जो शेष बचे हुए आर्टिकल्स हैं, शेष बचे हुए जो छः प्रकार में से पांच प्रकार जो बचे हुए हैं, उनको हम लोग डिस्कशन करेंगे, जिसकी शुरुआत जो है स्वतंत्रता के अधिकार से होगी। स्वतंत्रता का अधिकार, तो स्वतंत्रता के अधिकार की जब हम बात करेंगे तो इसमें आर्टिकल नंबर 19 से लेकर के आर्टिकल 22 तक डिस्कशन चलाएगा। और जो भी ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो आपके अलग अलग मौलिक अधिकारों से संबंधित, जो मेंस के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, मेंस के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं, उन पर हम लोग आज डिस्कशन करेंगे इस सिलेबस में, ठीक है। तो ये आपका पार्ट सेकेंड है, ठीक है, पार्ट सेकेंड। तो चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले तो हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करेंगे कि स्वतंत्रता का अधिकार वो जो है वो क्या है और ज़रा इस पर किस प्रकार से पॉइंट आपके एग्जाम में आएंगे उस पर भी हम लोग डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले तो हम लोग जिस पॉइंट पर डिस्कशन करने जा रहे हैं वो है स्वतंत्रता, स्वतंत्रता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार। और स्वतंत्रता का अधिकार जो है ये आपको आर्टिकल, आर्टिकल 19 से लेकर के आर्टिकल 22 तक देखने को मिलता है, जिसमें आर्टिकल 19 जो है ये काफ़ी ज़्यादा व्यापक है, काफ़ी मतलब आ, कह सकते हैं कि इसका प्रसार है, एक्सपेंडेड है ये बहुत ज़्यादा। और इसमें कई प्रकार के अधिकार, लगभग छः प्रकार के अधिकार अनुच्छेद 19 के अंतर्गत हम लोगों को दिए गए। लेकिन इस सब सबको पढ़ने से पहले, क्योंकि ये स्वतंत्रता का अधिकार है, तो हमें ये समझना पड़ेगा कि भाई स्वतंत्रता क्या है, ये स्वतंत्रता क्या है, ठीक है, फ्रीडम किसको कहा जा सकता है। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि स्वतंत्रता जो है एक विशेष प्रकार से अगर देखा जाए तो अभिव्यक्ति और कार्य करने की आज़ादी को हम लोग स्वतंत्रता कहते हैं। सिंपल सी बात है कि स्वतंत्रता जो है किसी भी कार्य की सीमा का निर्धारण नहीं करता। स्वतंत्रता किसी कार्य की कार्य की सीमा का निर्धारण सीमा का निर्धारण नहीं करता। ध्यान रखेंगे इस शब्द को, बहुत इंपॉर्टेंट है। किसी भी कार्य की सीमा का निर्धारण नहीं करता। अगर किसी कार्य की सीमा का निर्धारण हो रहा है इसका मतलब वहां पर स्वतंत्रता नहीं है, ठीक है। परंतु नहीं करता, परंतु, या आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, स्वतंत्रता किसी प्रकार की सीमा का निर्धारण नहीं करता जब तक जब तक जब तक कि इससे किसी अन्य की स्वतंत्रता, ध्यान रखेंगे, किसी अन्य की स्वतंत्रता स्वतंत्रता बाधित ना हो, स्वतंत्रता बाधित ना हो। तो ये स्टेटमेंट ऐसे करके आपके एग्जाम में भी आ सकता है और इसका एक्सप्लेनेशन भी आपको देना पड़ेगा। 125 शब्द में, 50 शब्द में, किसी में भी आ सकता है। तो लिमिटेशंस लिमिटलेस होती हैं स्वतंत्रता के लिए, बट इतनी सी स्वतंत्रता में एक सीमा होती है कि आपकी आज़ादी से किसी दूसरे की आज़ादी जो है वो बाधित नहीं होनी चाहिए। अगर आपकी आज़ादी से किसी दूसरे की आज़ादी बाधित हो रही है तो आपको आज़ाद नहीं रहने दिया जाएगा, आपकी स्वतंत्रता को बाधित किया जा सकता है। मसलन मसलन आप मान लेते हैं सड़क पर चल रहे हैं मॉर्निंग वॉक के समय में, आप सड़क पर चल रहे हैं और आपने अपने हाथ में स्टिक ले रखी है। मॉर्निंग वॉक के समय में स्टिक लेते हैं ना, अगर आपने अपने आप में स्टिक ले सक स्टिक ले रखी है तो वो स्टिक आप हाथ में नचाते हुए नचाते हुए चल रहे हैं, तो आपके पीछे अगर कोई व्यक्ति चल रहा है तो उसे वो स्टिक लग सकती है, चोट पहुंच सकती है। तो ऐसे में आपका सड़क पे चलना ये आपका अधिकार है, स्वतंत्र हैं आप, जैसे चाहें वैसे चल सकते हैं। लेकिन आपके इस प्रकार चलने से दूसरे लोग जो हैं उनको सड़क पे चलने में परेशानी हो रही है, स्वाभाविक सी बात है आपको इस प्रकार से सड़क पे चलने नहीं दिया जाएगा। तो अगर इसमें किसी को परेशानी नहीं होती तो आप आराम से स्टिक लेकर के घूम सकते हैं, चल सकते हैं। इसीलिए लोग पार्क में स्टिक लेकर के चलते हैं, वहाँ किसी को दिक्कत नहीं होती। तो आपको इस एग्जाम्पल से मेरे ख्याल से ये समझ में आ गया होगा कि स्वतंत्रता जो है वो क्या है विशेष रूप से, ठीक है।
तो इसमें बिना किसी की स्वतंत्रता को नुकसान पहुंचाए आप अपने आप हर काम करने के लिए स्वतंत्र होते हैं, इसी को हम लोग स्वतंत्रता बोलते हैं। तो अब बात आती है कि क्या स्वतंत्रता के ऊपर वास्तविक रूप में तो ये इस चीज़ को व्यक्त कर रहा है कि आपके ऊपर किसी प्रकार की कोई बाधा नहीं है, किंतु क्या इसमें कुछ बाधाएं जोड़ी जा सकती हैं या वास्तविक रूप में जो स्वतंत्रताएं हैं वो पूरी तरीके से निर्बंधित होती हैं, अर्थात बाधा रहित होती हैं। इनके ऊपर आपका मेंस में क्वेश्चंस जो है निश्चित रूप से आ सकता है। तो इसको समझने के लिए आर्टिकल नंबर 19 को जानना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। इसको समझने के लिए अनुच्छेद 19 को अगर आप जानना शुरू करेंगे तो आपको इसके उत्तर जो है वो मिलने शुरू हो जाएंगे। जैसे अगर हम बात करते हैं आर्टिकल नंबर 19 की, अगर हम आर्टिकल नंबर 19 की बात करते हैं तो इसमें आर्टिकल 19.1, 2, 3, 4, 5 और 6 ऐसे करके आपको तमाम प्रकार के इसके आ, सब क्लॉज मिलेंगे और उन क्लॉजेज में अलग अलग प्रकार की स्वतंत्रता के बारे में बताया गया है। तो यहां पर इस चीज को ध्यान रखना है कि कोई भी प्रकार की स्वतंत्रता निर्बाधित नहीं है, उसमें कहीं ना कहीं अंकुश लगाने की बात करी गई है, प्रतिबंध लगाने की बात करी गई है। जैसे हमारे पास में अनुच्छेद 19 का या 19.1 जो है उसको अगर हम यहाँ पर डिस्कस करें तो हमें पता चलता है यहाँ पर भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता हमारे पास में है। किसकी? भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। लेकिन यदि अगर आपके इस स्वतंत्रता के आपके किसी भाषण देने से किसी प्रकार से किसी को कोई नुकसान हो रहा है या समाज को या राष्ट्र को कोई नुकसान हो रहा है तो आपको भाषण देने से प्रतिबंधित किया जा सकता है। अभिव्यक्ति से आपकी किसी प्रकार की अभिव्यक्ति से किसी को ठेस पहुंच रही है, इस प्रकार की अभिव्यक्ति को रोका जा सकता है, ठीक है। तो इसका मतलब यह है कि भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर कानूनी व्यवस्था और शांति और नैतिकता के आधार पर देखा जाए तो प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं। या आपने कई जगहों पर सुना भी होगा कि कई लोगों ने आ, कई जुलूस निकाले या कई भाषण दिया और उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। क्यों कर लिया गया? क्योंकि वो किसी पर्टिकुलर व्यक्ति को या किसी पर्टिकुलर समाज को या किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी को किसी अन्य चीज़ के विरुद्ध भड़काने का काम कर रहे हैं या फिर राष्ट्र के विरुद्ध भड़काने का काम कर रहे हैं, तो भाषण देके ही भड़काया जाएगा। तो ऐसे में भाषण की आज़ादी जो है आपकी क्या की जा सकती है, छीनी जा सकती है। तो सिमिलरली इस चीज़ का ध्यान रखना है कि स्वतंत्रता निर्बंधित होते हुए भी बाधा रहित नहीं है, यानी कि निर्बंधित तो है लेकिन केवल तब तक जब तक उससे किसी दूसरे की स्वतंत्रता बाधित ना हो। दूसरा, अगर हम यहीं पर देखें तो हमको सभा या सम्मेलन करने की आज़ादी है, ठीक है, सभा या सम्मेलन करने की आज़ादी आपको मालूम है, मालूम है आर्टिकल नंबर 19 में ये आज़ादी भी दी गई है। लेकिन ये आज़ादी पूरी तरीके, ये कैसे होनी चाहिए, पूरी तरीके से शांतिपूर्वक। उसमें साफ साफ लिखा है शांतिपूर्वक पीसफुली असेंबल होने की आज़ादी है हमारे पास में, यानी शांतिपूर्वक एकत्रित होने की आज़ादी है, तो शांतिपूर्वक सभा करने की आज़ादी है या असेंबल होने की आज़ादी। जैसे आप स्कूल कॉलेजेस में जाते हैं तो भाई वो तो असेंबल तो होते ही हैं, वहाँ पर इकट्ठा होते हैं, लेकिन वो आज़ादी आपकी कब होनी चाहिए, जब आप शांतिपूर्वक करें। अगर वहाँ पर तोड़फोड़, हिंसा या किसी प्रकार की उत्तेजना वहाँ पर दिखाई जा रही है तो ऐसे प्रकार की जो सभा है उसको क्या किया जा सकता है, रोका जा सकता है, मना किया जा सकता है। ठीक है ना, बात समझ में आ रही है। कहीं पर भी हो सकता है आपसे पूछा जाए, कहा जा सकता है कि आप इकट्ठे ना हो या कुछ भी इस तरीके की चीज़ें। किसी पर्टिकुलर जगहों पर आने जाने की जो आपकी आने जाने की स्वतंत्रता जो है, निर्बाध जिसको हम कह सकते हैं कि विचरण करने की, जिसको हम बोल सकते हैं निर्बाध विचरण करने की जो आज़ादी है, निर्बाध विचरण, निर्बाध विचरण की आज़ादी जो है वो आपसे किसी पर्टिकुलर समय पे छीनी जा सकती है। हालांकि हमारे पास में निर्बाध भारत के राज्य क्षेत्र में कहीं पर भी आप बाधा रहित होकर के आ जा सकते हैं, लेकिन किसी विशेष प्रकार की धाराएं लगी होने के कारण या सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए या शांति को ध्यान में रखते हुए आपसे किस जगहों पर जाने की अपील जो है करी जा सकती कि ना जाएं। जैसे अभी कोविड नाइन्टीन था, ठीक है, तो कोविड नाइन्टीन में आपकी इस स्वतंत्रता को क्या कर दिया गया था, बाधित कर दिया गया था, लॉकडाउन कर दिया गया था। आप निर्बाध होकर के कहीं पर भी, यानी बाधा हो रही थी आने जाने में, आपको कार्ड दिखाना पड़ रहा था, आपको रीजन दिखाना पड़ रहा था कि आप जो है एसेंशियल किसी नीड्स की के ऑपरेटर हैं या इस तरीके के जगहों पर आप जॉब करते हैं, तभी आपको जाने दिया जा रहा था, यानी कि जाने आने में बाधा की जा रही थी, तो आपकी वो स्वतंत्रता क्या कर दी गई थी, लैप्स कर दी गई थी। तो इसका मतलब यहाँ पर यह भी है कि इस तरीके की चीज़ों को आपसे छीना जा सकता है। तो अनुच्छेद 19 में तमाम प्रकार की स्वतंत्रताओं को स्वतंत्रताओं को यहाँ पर प्रदान किया गया है, लेकिन उन्हें समय विशेष परिस्थिति के अनुसार उन्हें आपसे छीना भी जा सकता है। इसके आधार पर आपसे एक स्टेटमेंट और भी पूछा जा सकता है, एक आपसे मेंस में एक क्वेश्चन और बनाया जा सकता है। वो क्वेश्चन कुछ इस तरीके से हो सकता है, क्योंकि कई बार पहले भी एग्जाम में पूछा गया है। जैसे कि संविधान संविधान हमें एक हाथ से एक हाथ से मौलिक अधिकार मौलिक अधिकार देता है तो दूसरे हाथ से दूसरे हाथ से इसे छीन भी लेता है, छीन भी लेता है। ऐसे करके स्टेटमेंट आपको जस्टिफाई करने के लिए आ सकते हैं, लिखने के लिए आ सकते हैं कि आप इस पर जो है प्रकाश डालिए। तो आप देखिए ये सारे उदाहरण दे सकते हैं इस चीज़ को, इस प्रश्न के उत्तर को जस्टिफाई करने के लिए कि संविधान हमें एक हाथ से मौलिक अधिकार देता है और दूसरे हाथ से उन मौलिक अधिकारों को छीन भी लेता है। ठीक है, तो ये पॉइंट भी आपको थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान रखना है। ओके, इसके अलावा इसके अलावा दूसरे प्रकार के अगर हम दूसरे प्रकार की स्वतंत्रताओं पे भी अगर हम गौर करें तो हमें पता चलेगा कि दूसरे प्रकार की स्वतंत्रताओं में जैसे आ, हम बात करते हैं अनुच्छेद 20 की, आर्टिकल नंबर आर्टिकल नंबर 20 की अगर हम बात करें, अनुच्छेद 20 की अगर हम बात करें तो यहाँ पर अपराधों के लिए दोष सिद्धि में संरक्षण है। अपराधों हेतु अपराधों हेतु दोष सिद्धि दोष सिद्धि में दोष सिद्धि में संरक्षण, दोष सिद्धि में संरक्षण। तो ये आपको आर्टिकल नंबर 20 से देखने को मिलता है और ये सब आपके स्वतंत्रता के अंतर्गत ही आ रहा है। आर्टिकल 19 हो, 20 हो, 21 हो, 22 हो, ये सब जो है आपके स्वतंत्रता के अंतर्गत आता है। तो अनुच्छेद 20 में अपराधों के लिए दोष सिद्धि में संरक्षण है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि उन लोगों को भी पर्याप्त सुरक्षा मुहैया कराई जाएगी जो विभिन्न अपराधों में आरोपित हैं। यानी कोई भी व्यक्ति जो एक ऐसा व्यक्ति है जिस पर कोई आरोप लगा है, आरोप किस चीज का? किसी अपराध का आरोप लगा है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप अपराध जिस व्यक्ति पर लगा है उसके प्रति अमानवीय व्यवहार करें, उसे प्रताड़ित करें, उसे अनर्गल दंडित करें, क्योंकि दंड देने का अधिकार केवल न्यायालय का है, न्यायालय का साथ देने वाली एजेंसीज का नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, पुलिस जो है आपको गिरफ्तार करके मारपीट नहीं कर सकती है, पुलिस का काम न्याय दिलाना है, न्याय देना नहीं है। ठीक है, तो इस तरीके की चीजों को यहाँ पे जस्टिफाई करने के लिए आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। ठीक है, अब दूसरी बात यहाँ पर यह भी है कि अपराध के जो आरोपी हैं उसको स्वयं को बचाने का अवसर मिलना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को जिसको जिसके ऊपर आरोप लगा है उस किसी अपराध का, उसको जो है संरक्षण मिलेगा, संरक्षण या सुरक्षा मिलेगी, संरक्षण या सुरक्षा वगैरह जो है वो प्रदान की जाएगी। इसके अलावा जो व्यक्ति जिसे गिरफ्तार किया गया है किसी आरोप में, किसी मामले में, उसे ये अवसर दिया जाएगा, उसे ये अवसर दिया जाएगा कि स्वयं को क्या कर सके, स्वयं को स्वयं को अपराध निरपराधी घोषित कर सके, है ना। आप स्वयं को क्या कर सके, स्वयं को बचा सके। आप सीधे शब्दों में ऐसे लिख सकते, स्वयं को बचा सके कोई भी व्यक्ति को, ये अवसर प्रदान किए जाएंगे। क्लियर है ना? तो इस तरीके से आ, तमाम प्रकार के अधिकार हैं जो इस व्यक्ति को संरक्षित करते हैं और इनमें में से खास तीन अधिकारों का अनुच्छेद 20 वर्णन करता है। किस प्रकार से करता है? जैसे कि कोई भी व्यक्ति अगर मान लेते हैं किसी आरोप में आरोपित कोई व्यक्ति, किसी अपराध में आरोपित किसी व्यक्ति को अगर कोई गिरफ्तार करता भी है तो ऐसे व्यक्ति को एक से अधिक बार एक गलती के लिए सजा नहीं मिलेगी। यानी एक एक यहां पर आपको कुछ इस तरीके के शब्दों को लिखना पड़ेगा, एक ही अपराध के लिए, एक ही अपराध के लिए, अपराध के लिए एक से अधिक बार, एक से अधिक बार सजा नहीं मिलेगी, एक से अधिक बार सजा नहीं मिलेगी। ये एक तरीके से, ये एक तरीके से किसी भी अपराधी का क्या है, संरक्षण ही है। सपोज that किसी ने चोरी करी, उसे पाँच साल की सजा हो गई या तीन साल की सजा हो गई या कुछ भी हुआ, तो इसका मतलब ये नहीं कि वो एक बार चोर हो गया तो अब उसको जब मर्जी है तब आप तीन साल के लिए जेल के अंदर कर दो। एक बार उसने चोरी करी है तो उसकी एक बार की सजा उसे मिल गई। हाँ, दोबारा चोरी करेगा फिर दोबारा दूसरी सजा मिलेगी, वो एक अलग मैटर है। दूसरा जो यहाँ पे प्रोटेक्शन मिलता है वो कुछ इस तरीके का है कि कोई भी कानून किसी कृत्य को, ये पॉइंट मैं यहाँ पे लिख भी दे रहा हूँ, यहाँ ध्यान रखेंगे, कोई भी कानून, कोई भी कानून किसी कृत्य को, कृत्य मतलब जो घटना घटित हुई है उसको, कृत्य को किसी बीती तारीख, किसी बीती तारीख, किसी बीती तारीख से अपराध घोषित नहीं कर सकता, अपराध घोषित, अपराध घोषित नहीं कर सकता, नहीं कर सकता। ठीक है, मतलब आप यहां पर मान लेते हैं किसी व्यक्ति को ऐसे गिरफ्तार किया गया है जिसने कोई काम किया था, कोई घटना उससे घटित हुई थी, कोई ऐसा कृत्य उसने किया था जो उस समय अपराध नहीं हुआ करता था, परंतु आज उसे गिरफ्तार किया गया। आज जो है जब उसे गिरफ्तार किया गया है तो वो जो कृत्य था वो आज अपराध की श्रेणी में आता है, वो आज अपराध की श्रेणी में आता है। तो इसे आज उस काम के लिए गिरफ्तार नहीं किया जा सकता है, पिछले किसी कार्य के लिए गिरफ्तार नहीं किया सकता, वो उस समय ही की गिरफ्तारी थी जो उसे की जा सकती थी। ठीक है, पिछले किसी चीज के लिए उसको दंडित नहीं किया जाएगा। और तीसरा और इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पर यह है, किसी भी व्यक्ति को, किसी भी व्यक्ति को, व्यक्ति को स्वयं के विरुद्ध, यह बहुत इंपॉर्टेंट है, स्वयं के विरुद्ध, किसी भी व्यक्ति को स्वयं के विरुद्ध साक्ष्य देने के लिए, साक्ष्य देने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा, बाध्य नहीं किया जाएगा। तो ये भी एक पॉइंट है जो अपराधियों के संरक्षण की बात करता है। तो अब देखिए, इस पर भी आपसे मेंस में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि क्या हमारे संविधान का अनुच्छेद 20 अपराधों के, अपराधियों के अपराधों को संरक्षण प्रदान करता है, क्या अपराधियों के अपराधों को वो संरक्षण प्रदान करता है? इस तरीके से आपसे क्वेश्चन मेंस के लिए पूछे जा सकते हैं। लेकिन इसको आपको संतुलित उत्तर देना है कि ये अपराधों के, अपराधियों के अपराध का संरक्षण नहीं है, बल्कि एक तरीके से ये किसी मानव के मानव अधिकारों को रिप्रेजेंट करता है। क्योंकि अगर किसी भी व्यक्ति को ये अवसर ना दिया जाए, ये वाला अवसर ना दिया जाए कि वो स्वयं को बचा सके, तो कोई भी किसी भी व्यक्ति को अपराधी घोषित कर देगा और उसे सजा दे देगा जबरन, चाहे उसने अपराध किया हो अथवा ना किया हो।
अगर ये सारे अधिकार नहीं दिए जाएंगे किसी अधिकारी अपराधी को, तो एक ही अपराध के लिए उसे बार बार सजा दी जाएगी और उसे सुधरने का मौका कभी नहीं मिलेगा। यानी कि इंसान फिर जीवन में केवल एक ही बार गलती करेगा, दोबारा कभी वो सुधर नहीं सकता या उसे सुधरने का मौका नहीं देगा। इसके अलावा इस पर अगर गौर किया जाए तो किस, किसी को भी किसी भी कृत्य के लिए कभी भी, यानी लोगों के अंदर दहशत बनी रहेगी कि हमारे ऊपर पुराने किए गए काम के भी इल्ज़ाम लगाए जा सकते हैं, इसलिए वो किसी भी काम को करने से कतराएगा और उसे पता ही नहीं कि भविष्य में कौन सा उसका काम अपराध घोषित होने वाला है। तो ये भी उसके लिए असुरक्षा का भाव पैदा कर सकता है। और यहाँ पर किसी भी व्यक्ति को किसी भी स्वयं के विरुद्ध अगर दोषी या साक्ष्य इकट्ठा करने के लिए बाध्य किया जाता है तो न्यायालयों में किसी से भी जबरन, ज़बरदस्ती किसी को अपने ही लिए अपराध घोषित करने का कह सकते हैं दबाव क्रिएट किया सकता है, दिया सकता है। जैसे आप लोगों ने कई बार देखे भी होंगे एग्जाम्पल्स की, कई बार वकील होते हैं वो फोर्सफुली जो है किसी विक्टिम से कुछ ना कुछ पूछने का प्रयास करते हैं, तो जज साहब उसमें इंटरप्रेट करते हैं और बोलते हैं कि आप इस तरीके से दबाव बना करके नहीं पूछ सकते, नॉर्मली पूछिए, ठीक है। तो ये सब चीज़ें जो है होनी शुरू हो जाएंगी, इसलिए है ये किसी अपराध के अप, किसी अपराधी के अपराध का संरक्षण नहीं है, ये किसी अपराधी के जो स्वयं के जीवन जीने के जो अधिकार हैं उसका संरक्षण है। इस बात को ध्यान रखेंगे। जस्टिफाई करने में ऐसे क्वेश्चंस भी आपके एग्जाम में आर्टिकल नंबर 20 से पूछे जा सकते हैं। हर आर्टिकल को मैं यहाँ पे कोशिश कर रहा हूँ कि आपके सामने यहाँ पर रखूँ। इसी प्रकार से अनुच्छेद 21 को लेकर के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न पूछे जा सकते हैं। आर्टिकल नंबर 90, आर्टिकल नंबर, आर्टिकल 21, अनुच्छेद 21। और अनुच्छेद 21 जो है ये क्या है? जीवन, अनुच्छेद 21 जो है जीवन और, जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता, व्यक्तिगत जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार है, ठीक है। जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार का मतलब क्या है? इसमें हम लोग प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता को लेकर के आते हैं। किसको आते हैं लेकर के? प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता को, दैहिक स्वतंत्रता मूल रूप से अगर देखा जाए तो प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता को लेकर के इसके अंतर्गत आया जाता है। जैसे किसी भी व्यक्ति को कानून की जो निर्धारित प्रक्रिया है उसके अलावा किसी दूसरी प्रक्रिया से उसकी स्वतंत्रता से वंचित नहीं किया जाएगा। बाय द वे एग्जाम्पल देते हैं, लेता हूं मैं। मान लेते हैं किसी भी व्यक्ति ने कोई घोर अपराध किया है, कोई बहुत बड़ा अपराध किया है, तो ऐसे में उस व्यक्ति को सजा देने का जो कार्य है, सजा देने का कार्य केवल न्यायालय का है, केवल न्यायालय, केवल न्यायालय का है। अगर किसी ने उसको गिरफ्तार कर लिया है तो उस गिरफ्तार करने वाली एजेंसी का नहीं है। कई बार आपने देखते हैं, देखते हैं कि किसी चोर ने चोरी करी और समाज के लोग उसे पकड़ते हैं और उतना उत्तेजित हो जाते हैं उसको पकड़ने के बाद कि उसके इस कृत्य को बहुत ही घृणित मानते हैं और उसे पीटना शुरू कर देते हैं। और कई ऐसी घटनाएं आप लोगों ने सुनी होंगी कि कई सारे चोर बदमाश ऐसे होते हैं जो भीड़ की पिटाई के कारण क्या हो जाते हैं, उनकी मृत्यु हो जाती है।
तो निश्चित रूप से उसने एक अपराध किया है, लेकिन उस अपराध को की सजा देने का अधिकार किसी भी मानव को साधारण रूप से नहीं है, सिवाय न्यायालय के। तो आप अगर उस चोर को पकड़ते हैं तो आपको उसे पुलिस के हवाले करना चाहिए, आपको उसे जो विधिक कार्रवाइयाँ हैं वो उसके करने के लिए जो हैं उसको कराना चाहिए, और न्यायालय को ये छोड़ना चाहिए कि वो सजा इसको देगा या नहीं देगा या किस प्रकार की सजा देगा। ठीक है, तो अब देखिए क्या हुआ कि आपने उसे कई, अब एग्जाम्पल जो मैंने लिया उसी एग्जाम्पल को यहाँ पर इन दोनों चीज़ों को यहाँ पर समझाता हूँ कि प्राण और दैहिक स्वतंत्रता क्या है। जो व्यक्ति यहाँ पे पकड़ा गया है उसको मारते मारते उसकी जान निकाल दी, यानी मार डाला गया, मार डालना, मार डालना यानी जान से हत्या कर देना, ये तो हो गई प्राण की स्वतंत्रता छीनना, ये उसके प्राण की स्वतंत्रता छीनना, मतलब आपने उसके शरीर से उसके प्राण निकाल दिए, छीन लिया उससे। और दूसरा क्या है, आपने किसी इसी चोर को प्राण से नहीं मारा है, जान से नहीं मारा है, पर उसको इतना मतलब उसको प्रताड़ित किया, उसको बहुत पिटाई करी है, उसको शारीरिक क्या किया है, शारीरिक उसकी आ, आ, सजा उसको दी है, पिटाई करी है, आप सीधे तौर पर यहाँ पर लिख सकते हैं, शारीरिक उसकी जो है क्या हुई है, पिटाई हुई है, बहुत मार पड़ी है उसको। तो उसके देह की स्वतंत्रता थी कि उसके देह को आप नुकसान नहीं पहुंचा सकते थे, तो ये उसकी दैहिक स्वतंत्रता थी जो बाधित करी गई है। तो किसी भी व्यक्ति की प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता की रक्षा करता है कौन सा आर्टिकल, अनुच्छेद नंबर 21। और इसकी सजा देने का केवल इसमें यह चीज भी आपको ध्यान रखनी है कि यदि अगर कानून ने ऐसा करने के लिए कहा है, किसी कानून ने सजा दी है कि फला व्यक्ति को फांसी की सजा दे दो, या किसी कानून ने ऐसा कहा है कि इसे 20 कोड़े लगाओ, 20 कोड़े लगाओ, पहले से सजा मिलती थी ना, तो ये जब कानून ऐसा कहेगा, हालांकि ये सजा अब नहीं है हमारे यहाँ, केवल एग्जाम्पल के तौर पे, पर ये सजा तो है। तो ये सारी सजाएं केवल कौन दे सकता है, ये सारी सजाएं केवल आपका जो है वो न्यायालय दे सकता है, न्यायपालिका का अधिकार है ये। ठीक है, अब इसकी जगह पर सश्रम जो है वो कारावास दिया जाता है, श्रम कराते हुए उससे कारावास दिया दिया जा सकता है इसकी जगह पर। ठीक है, तो वो भी अपने आप में एक सजा। तो आर्टिकल नंबर 21 की बात मेरी ख्याल समझ में आ गई होगी। इतना ही नहीं, अनुच्छेद 21 में कई दूसरे प्रकार के प्रावधान भी हैं जो व्यक्तिगत जीवन को प्रभावित करते हैं, जैसे किसी भी व्यक्ति को बिना बताए गिरफ्तार नहीं किया जाएगा, बिना बताए गिरफ्तारी, बिना बताए गिरफ्तारी। हालांकि इसको जो है दूसरे अनुच्छेदों में भी एक्सप्लेन किया गया है, जैसे 22 में भी हम लोग इसको पढ़ेंगे, लेकिन अभी यहां पर फिलहाल इस तरीके का ही देख लेना है। ठीक है, कि यहां पर बिना बताए किसी की गिरफ्तारी नहीं होगी। इसके अलावा देखा जाए किसी भी गिरफ्तार किए गए वकील को, किसी भी गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को उसको वकील करने से नहीं रोका जाएगा। ठीक, अनुच्छेद 21 में अगर हम देखें तो एक विशेष प्रकार की चीज जुड़ती है जिसको हम लोग कहते हैं, जिसको हम लोग कहते हैं निजता का अधिकार, निजता का अधिकार। अनुच्छेद 21 के अंतर्गत निजता का अधिकार भी यहाँ पर जोड़ा जा सकता है। तो निजता का अधिकार का मतलब क्या है यहाँ पर? जीवन जीने के अधिकार, जीवन जीने में आपकी निजी जानकारी आपके अलावा किसी और को ना हो या जिसे आप चाहते हो केवल उसे हो, ये भी अपने आप में उसके जीवन और दैहिक स्वतंत्रता के अधिकार के अंतर्गत आता है और उसकी व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार के अंतर्गत आता है। तो व्यक्तिगत स्वतंत्रता यानी निजता का अधिकार जो है वो अनुच्छेद 21 के अंतर्गत लाया जा सकता है। अब इसमें भी कई प्रकार के विवाद आपको देखने को मिलते हैं, कई प्रकार के न्यायालय से इसके ऊपर जो है आ, कई कई तरीके की चीज़ें जो हैं कहीं सुनी जाती हैं। जैसे अगर हम यहाँ पर एक छोटी सी बात की चर्चा करते हैं निजता को लेकर के, फॉर एग्जाम्पल एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं आपको इसके लिए देना चाहूँगा। आधार को लेकर के निजता को निजता की जो बाध्यता थी उसके उसके विषय में एक पॉइंट था जिसको मैं आप आपके सामने डिस्कस करना चाहूँगा। जैसे कि यहाँ पर एक एग्जाम्पल है, थोड़ा सा बाधा आई थी, टाइप नहीं हो पा रहा था, लिख नहीं पा रहे थे हम यहाँ पे। अब चलिए आपको बताते हैं। जैसे कि यहाँ पर मौलिक अधिकारों की अगर हम बात कर रहे हैं उसमें निजता को लेकर के आ रहे हैं, तो जो सर्वोच्च न्यायालय है, सुप्रीम कोर्ट जो है, सुप्रीम कोर्ट ने निजता के अधिकार को, राइट टू प्राइवेसी इसको कह सकते हैं, निजता के अधिकार को मौलिक अधिकार माना है। मौलिक अधिकार, निजता के अधिकार को क्या माना है? माना है मौलिक अधिकार माना है। और मौलिक अधिकार मानने के साथ साथ इसकी कुछ लिमिटेशंस भी रखी हैं, इसकी कुछ सीमाओं का भी रेखांकन किया है। जैसे अगर हम सुप्रीम कोर्ट की बात करें तो उसने बताया है कि राष्ट्रीय सुरक्षा, राष्ट्रीय सुरक्षा है, अपराध रोकने की घटना है, अपराध रोकने की कोई घटना है, अपराध रोकना, ठीक है, अपराध रोकने की कोई घटना है, कल्याणकारी, कल्याणकारी योजनाएँ हैं, कल्याणकारी योजनाएँ हैं या परियोजनाएँ हैं। अगर इन सब चीजों के लिए सरकार किसी की निजी जानकारी जानना चाहता है, निजी जानकारी प्राप्त करना चाहता है, तो इसे निजता के अधिकार का उल्लंघन नहीं माना जाएगा। ये निजता के अधिकार का उल्लंघन नहीं है। समझ में आया? लेकिन यहां एक बात और भी कही गई है जो इसके अपोजिट में है, वो ये है कि इसी फैसले को ध्यान में रखते हुए बाद में अदालत ने यह भी कहा है, न्यायपालिका ने यह भी कहा है कि सरकार, गवर्नमेंट जो है, सरकार किसी को, सरकार किसी को या किसी भी नागरिक को निजी जानकारी निजी जानकारी देने हेतु देने हेतु बाध्य नहीं कर सकता या कर सकती। ठीक है? इसीलिए वो जो आधार की मैंडेशन जो है वो कई जगहों पर जो लगी हुई थी, उनको क्या कर दिया गया है? समाप्त कर दिया गया है, पर इनको देखते हुए उसे जारी भी रखा गया है। इनको देखते हुए उसे जारी भी रखा गया है, पर कई जगहों पर समाप्त कर दिया गया है। जैसे आप मोबाइल का जब सिम खरीदने जाते थे तो बगैर आधार के नहीं मिलता था, तो यहाँ से मोबाइल का मोबाइल का सिम खरीदने के लिए इसको बंद कर दिया गया है। लेकिन अगर आप सब्सिडी चाहते हैं तो आपको आधार लिंक कराना पड़ेगा, तो ये अब ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि ये कल्याणकारी योजना के अंतर्गत आ जाता है। समझ में आ गई बात? तो इस तरीके से कंट्रोवर्शियल पॉइंट भी निजता के अधिकार को लेकर के आपसे अनुच्छेद 21 के तहत जो है वो पूछे जा सकते हैं। इसका समुचित उत्तर कुछ इसी प्रकार से आप दे सकते हैं जैसे मैंने अभी अभी आपको समझाया है, बताया है। क्लियर हो जाती है यहां तक बात सभी को? हाँ या नहीं? यहां तक बात सबको समझ में आ गई? इसके अलावा अगर हम देखें, इसके अलावा अगर हम देखें तो एक पॉइंट हमको और समझना है कि अनुच्छेद 21 में अनुच्छेद 21 में एक पॉइंट हमको और ऐड करना है, और वो ये है कि एक आर्टिकल और जोड़ा गया है जिसे अनुच्छेद 21 का के नाम से जाना जाता है। आर्टिकल 21 ए किस नाम से जाना जाता है इसको? अनुच्छेद 21 का के रूप में जाना जाता है। तो आ, पहले ये मूल संविधान में शामिल नहीं था। आर्टिकल 21 ए जो है ये मूल अधिकार में शामिल नहीं था, इसको बाद में जोड़ा गया है। तो आप यहाँ पर ध्यान रखना है, एट्टी सिक्स्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है, छियासीवां संविधान संशोधन, छियासीवां संविधान संशोधन। ये संविधान संशोधन करके एट्टी सिक्स्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करके क्या किया गया कि अनुच्छेद 21 के अंतर्गत अनुच्छेद 21 का इंसर्ट करके शिक्षा को मौलिक अधिकार बनाया गया, शिक्षा को मौलिक अधिकार बनाया गया। और शिक्षा के इस मौलिक अधिकार में एक अधिकार दिया गया, एक अधिकार दिया गया कि 6 से लेकर के 14 वर्ष तक के, 6 से लेकर के 14 वर्ष तक सभी बच्चों को, सभी बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा प्रदान की जाएगी। क्या किया जाएगा? निःशुल्क एवं अनिवार्य अनिवार्य शिक्षा प्रदान होगी। ठीक है, तो ये अब एक मौलिक अधिकार हो गया। अब यहां से भी आपसे एक प्रश्न पूछा जा सकता है कि क्या वास्तविक रूप में शिक्षा एक मौलिक अधिकार होना चाहिए, क्योंकि पहले तो नहीं था, तो क्या शिक्षा को मौलिक अधिकार माना गया है, क्या ये सही है? तो देखिए इसके कई तर्क हो सकते हैं। अगर हम शिक्षा की बात करते हैं तो ये संविधान में तीन जगहों पर लिस्टेड है। एक तो आपका मौलिक अधिकार में, एक तो आपका मौलिक अधिकार में, दूसरा इसको लिस्ट किया गया है डीपीएसपी में। डीपीएसपी क्या है? Directive principle of state policy, DPSP, ठीक है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व जिनको कहते हैं आप। और तीसरा इनको मौलिक कर्तव्यों में शामिल किया गया है, कर्तव्यों में शामिल किया गया। वास्तविक रूप में तो शिक्षा जो है वो मौलिक कर्तव्य है, शिक्षा का अधिकार मौलिक कर्तव्य है, परंतु कई बार माता पिता जो होते हैं या माता पिता या फिर जो बच्चे के पालक होते हैं, उनकी परिस्थितियां ऐसी होती हैं कि वे चाह करके भी अपने इस कर्तव्य का पालन नहीं कर पाते। हो सकता है कि वे स्वयं भी अनपढ़ हों और शिक्षा का मूल्य ना समझते हों, हो सकता है कि आर्थिक व्यवस्था उनकी ऐसी ना हो। ऐसे में शिक्षा का जो मौलिक कर्तव्य है ये राज्यों के लिए अनुसरणीय तत्व बना दिया गया और ये डीपीसी डीपीएसपी के अंतर्गत रखा गया। पर क्योंकि डीपीएसपी जो है इसको ये इन्फोर्सेबल नहीं है, या आप इसको न्याय के अंतर्गत, इसमें लिखी गई बातें जो हैं वो न्यायालय के समक्ष न्याय के अंतर्गत नहीं रखी जा सकती हैं, इसलिए आवश्यकता पड़ती है कि मौलिक अधिकारों को हम एक क्या करें, मौलिक अधिकारों में हम लोग शिक्षा को शामिल करें या शिक्षा को जो है वो मौलिक अधिकार बनाया जाए। तो ऐसे में माता पिता अपने कर्तव्य का पालन करें, डीपीएसपी में राज्य अपने कर्तव्य का पालन करें, और अगर संभव नहीं हो पा रहा है ये भी, तो शिक्षा मौलिक अधिकार बना करके इसको कानून के दायरे में लाया जा सके, कानून के दायरे में लाया जा सके, और इस पर सुप्रीम कोर्ट्स और हाई कोर्ट्स का जो है वो इन्वॉल्वमेंट हो सके, इसलिए शिक्षा को मौलिक अधिकार बनाया जाना आवश्यक था, जिसको बनाया भी गया है। तो अब इससे क्या होगा, इससे फायदे क्या होंगे? इससे फायदे ये होंगे कि जो शिक्षा का स्तर है, लिटरेसी रेट है, उसका ग्राफ बढ़ेगा। लोगों को अपने मौलिक अधिकारों के शिक्षा ही एक, आपने तमाम प्रकार के मौलिक अधिकार दे दिए, छह प्रकार के, लेकिन कोई व्यक्ति पढ़ा लिखा ही नहीं है, वो संविधान के मौलिक अधिकारों को जानता ही नहीं है, तो उसके लिए तो मौलिक अधिकार बेकार हो गए। तो इन मौलिक अधिकारों का नैतिक मूल्य तो तभी है जब हमारे पास में ये हो, यानी ये तो और बेसिक फंडामेंटल एक तरीके से शिक्षा तो सबसे सबसे पहला मौलिक अधिकार होना चाहिए, ठीक है। तो ये मौलिक अधिकार के अंतर्गत इसलिए रखा गया। इसके अलावा राज्य सरकारें और केंद्र सरकार जो है, केंद्र एवं राज्य सरकार जो है अब बाध्य है, इसके ऊपर बाध्यता कर दी गई है, ठीक है, कि आपको शिक्षा प्रदान करनी ही करनी है। शिक्षा प्रदान करना अब ये राज्य जो है ये इसका बहाना लेकर के, डीपीएसपी का बहाना लेकर के बच नहीं सकते हैं, बल्कि ये मैंडेटरी है कि शिक्षा अब अनिवार्य रूप से देनी ही पड़ेगी। और इन्हीं सब माध्यमों से ही हमारा राष्ट्र जो है वो क्या होगा, राष्ट्र को सुदृढ़ बनाया जा सकता है। राष्ट्र को सुदृढ़ बनाने के लिए क्या है, ये अत्यंत आवश्यक रूप में इसको देखा जा सकता है। तो शिक्षा के अधिकार को आप अच्छे तरीके से समझिएगा, जानिएगा और पढ़ने का प्रयास करिएगा। इसके आगे के जो मौलिक अधिकार हैं उसको हम लोग भाग तीन में डिस्कस करेंगे। इस चैप्टर में इतना ही रखते हैं। आप सभी लोग इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और सभी से मेरा निवेदन है कि सभी लोग जिन लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जिस किसी ने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और यहाँ लिखी गई जो चीज़ है इस पर भी थोड़ा सा ध्यान ज़रूर दें अगर संभव हो तो, ठीक है, वरना लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you and have a nice day ahead.